एक बार फिर से आप सभी के बीच में हूँ, एजुकेशन आफ आईरवेदा पर, आज का जो टॉपिक है, आप सभी के लिए बहुत ज्यादे इंपोर्टेंट होने वाला है, तो इसलिए आप सब वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, और जो लोग चैनल पर नए हैं, वो च रोज वीडियो आ रही है, उसका अपडेट आप सभी को मिलता रहा है, तो आज का जो टॉपिक है, आईरवेद का संपूर्ण परिचे मैं आप सब के बीच में लेकर के आया हूँ, काफी लोगों ने कमेंट किया था कि सर हमें आईरवेद का इंट्रोडक्शन हमें दीजिए, तो आप सभी के लिए मैं आईरवेद का एक संपूर्ण परिचे लेकर के आया हूँ, और आशा ये करता हूँ कि आप सभी को ये जो आईरवेद का संपूर्ण परिचे है, अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा, अगर आपको कुछ confusion रह जाती है इसके बिसे में तो आप हमें comment कीजिए, मैं उसका निप्टारा करूँगा, उसको मैं अच्छी तरह से explain करूँगा, नेक्स वीडियो में और उसको define करूँगा या आपको समझाने की कोशिस करूँगा कि ये चीजे कैसे होंगी, या ये चीजे कैसी है और कैसे इसको सामने रखना था, या इसका परिषय कैसे आपको करना है, या सारी चीजे मैं step by step उसको समझा दूँगा, तो आयरिवेद का जो परिषय है सबसे पहले आयरिवेद का परिषय जानने से पहले आपको ये जानना होगा कि हमारे जो वेद हैं उसमें सबसे प्राचिनतम वेद कौन सा है, जैसे सभी क पता होगा कि वेद जो है चार है यजुरवेद अथरवेद रिगवेद और शामवेद ये चार वेद जो है वो श्रिष्टी जब उत्पन हुई थी उस समय इनकी रचना हुई थी पृत्वी का जब उत्पत्ती हुई थी उस समय इसकी रचना हुई थी तो माना ये जाता है कि सबसे जो पुराना जो वेद है हमारा वो रिगवेद है तो इसका जो उत्पति काल है लगबक 30,000 से 50,000 साल पहले की इसकी उत्पति होई थी तब ही आस-पास में इसके भी उत्पति होई थी मतलब इसका भी निर्मान हुआ था तो जो सबसे प्राचिन्तम वेद है रिगवेद उसमें भी आयरुवेद का उलेक पाया जाता है तो आप सब को जान करके यह हैरत होगा कि जो आयरुवेद है आज की पद्धती नहीं है प्रिथवी के उत्पत्ति काल से यह पद्धती हमारे बीच में है लेकिन कई लोगों ने निगेटिविटी फैला रखी है और आयरुवेद को जादे लोग पढ़ना नहीं चाहते हैं और इससे जादे लोग जुड़ना नहीं चाहते हैं इसलिए यह पद्धती जो है दीरे दीरे बहुँ जादे पिछड़ गई थी लेकिन इस समय यह जादे पद्धती काम में आ रही है और हम अपनी चिकिसा पद्धती को पहचान रहे हैं तो दीरे दीरे इसका डेवलप्मेंट हो रहा है तो जैसा कि मैंने बताए कि जो सबसे पुरानी जो जब जो सबसे पुराना जो वेद है वो रिगवेद है और उसमें भी आईरवेद का उलेक पाया जाता है लेकिन जो कुछ आयरवेद के जो विद्वान थे जो महर्ष्री जो थे जो आचारे थे उसमें आचारे शुष्टू और कर्षप इनका मानना ये है कि अथरवेद जो है आयरवेद का उपवेद है तो आपको ये पता चल गया कि आयरवेद की उत्पत्ति कब की है और किस जानते हैं और ये जानते हैं कि जो जनक है जटक तो अगर आइरवेद का ही चี้कीस्सा सब्णति के बारे में बोलेंगे तो बहुस थी पुरें inskyक्षा प्द्दति यो वेदों में वर्ण्णन अलग यो में है जो रिशी को आधी और आइरवेद के आदि और आश्वनी कुमार माने जाते हैं और इन से भगवान इंद्र ने आइरवेद की विद्या सीखी और भगवान इंद्र से भगवान धनवंतरी ने ये आइरवेद की विद्या सीख करके पृत्वी के लोक कल्याण के लिए इनका जन्म हुआ राजा काश प्रिध के जो प्रक्रण हैं आईरवेद के जो शिद्धांत आईरवेद की जो चिःःष्ट पत्धति शुरू करद दिया तो राजा दिवोधास ने जो नए राजा दीवोधास जो थे भगवान धन्वंतरी एवतार बाने जाते हैं फ्रिःष्वी पिर उनंहों आईरवेद का प्रचलन आईरवेद की चिकिस्ता पद्धती का विकास प्रित्वी पर लोगों के हित के लिए किया कुछ जो रिसी हैं वो आईरवेद के जो पहले आचारे हैं आत्रे और सुसूरुत माने जाते हैं और जो अत्री और भार्दवाज जो हैं आईरवेद के प्र पद्धती है कब से शुरू ही और कैसे कैसे प्रचलन में आई कैसे कैसे प्रित्वी पर इसका विकास वक इनके द्वारा किया गया तो थोड़ा सा और डीपली अगर जाएंगे तो आपको आप लोगों ने सुना होगा राजा दच के बारे में जिन माना ये जाता था कि पहले बखरी वे और बहुता ही तो ईसलिए नाम से उनको जाना गया तो यह तो रही प्राचीन्तम जो भी कहानिया थी जो घटनाय थी वह अब लोगों ने पहले ये भी सुना होगा कि जो भगवान गनेश थे तो उनका भी सिर भगवान संकर के कुरोध में आने से उनका सिर काट गया मतलब कि जब आप लोग को कहां सांथ करने के लिए देवताओं ने सोचा कि माता पारवती ज्यादे कुरोधित नहुं तो इसलिए उनके सिर को उन के सिर पर जोड दिया जाएगा तो रास्ते में सबसे पहले हाथी मिला रास्ते में तो उसके सीर को धर से जोड़ना अभी भी medical जो science है modern medical science है उसके लिए impossible है जब कि हमारे प्राचिंतम गरंथों में इसका उल्लेक है मतलब कि यह theory है यह अभी भी यह चिकिसा पदती थी और चल रही थी उस समय और हम लोगों ने इतना ज़्यादा development कर लिया लेकिन सारी चीज़े अभी दरी की दरी हैं हम उसपे काम नहीं कर पा रहे हैं तो वह चिकिसा पदती थी ऐर वेद की ही चिकिसा पदती थी जिससे भगवान गडेश जी के सीर के जगा पर हाथी के सीर को जोड़ आ गया और तबीक से इनका नाम लमबोदर भी हो गया कई लोग गजानन भी कहते है क्योंकि गज के सिर्वाले हैं तो इस गजानन बोला जाता है तो यह सारी चीज़े अलग की चीज़े हैं फिर step by step अगर आगे चलेंगे तो आपको बता दे कि जो भगवान ब्रह्मा थे भगवान ब्रह्मा जी ने खुद आईरवेद के तंत्र को बताया औ और आईरवेद के आठ तंत्र मानोहित के लिए इन्होंने प्रित्वी पर प्रचलित किया और आईरवेद के तंत्र जो है अलग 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 पार्ट में अलग अलग बिमारियों में सरीर के अलग अलग रोगों में सरीर की अलग अलग समस्याओं को सुलजाते हैं तो जान लेते हैं कि आयरुवेद में अलग-अलग तंत्र कौन-कौन से हैं, तो अगर पहले तंत्र की बात करेंगे, जैसे कि मैंने पहले बताया कि आइरुवेद के आठ तंत्र है, तो आइरुवेद का पहला तंत्र है शल्य तंत्र, दूश्रा तंत्र है शालाक के तंत्र, तंत्र है आईरवेद का मानना ये है कि जो भी चिकिसा पदती इस समय मॉडर्न जो मेडिसीन सिस्टम जो चला है वो इनके अलग-अलग तंद्र पे अलग-अलग नाम से यह अपना कारे कर रहा है और यह प्रचलित हो चुके हैं तो जान लेते हैं कि जो आईरवेद के जो तंद्र है व बंटलम कि तरजिक्निक वीले तंत्र के ऊपर कारे कर रहा है इसी कि इसी की सहाइता से अपनी चिकिस्ता प्थित को भिख्षिट किये उगया साला के तनत्र को ही Uma हिए बोला जाता है शाइको एक हो जैसा कि modern system में psychotherapy बोली जाती है और आयरुवेद में उसको भूत विद्या तंत्र बोला जाता है कुमार भृत है pedatrix को कुमार भृत बोला जाता है मतलब कि सिसु रोग चिकिस्सक या सिसी रोग चिकिस्सक तो सिसु रोग चिकिस्सक बोलेंगे और pedatrix है तो सिसु रोग चिकिस्सक बोला जाएगा और वही आयरुवेद में कुमार भृत के नाम से प्रचलित है अगत तंत्र जिसको टॉक्सिकोलोजी बोला जाता है मतलब कि भारी तत्व आर्सेनिक हो गया पारा हो गया इनसे होने वाल step by step मैंने आप सभी के सामने रख दिया सभी चीजों को मैंने explain करके अच्छी तरह से समझाया तो आसा करता हूँ कि जो भी आयरुवेद का जो मैंने परिचे आप सभी को दिया वो अच्छी तरह से आपको समझ में आ गया होगा जिनको अभी भी confusion है आयरुवेद के इतिहास नहीं समझ में या क्या चीजे नहीं समझ में तो मैं कोशिश करूँगा कि नेक्स्ट वीडियो में उन चीजों को अच्छी तरह से समझा दूँ आशा करता हूँ कि आप मेरे class को रोज attend करते होंगे और जो भी student क्लास अगर attend कर रहा है तो बस present लिखने से नहीं हो जाएगा कि आप मैं देख रहा हूँ comment में बहुत सारे ऐसे students जो regular comment करते हैं present sir present sir तो इसका मतलब यह नहीं कि आप comment कर रहे हो तो आप class कर रहे हो अगर आप वीडियो को forward करते हो भगाते हो तो इससे यह नहीं होगा कि आपने class कर लिया वीडियो को बिना forward किये आप वीडियो को last तक देखिए और जो भी topic है आप उसको note कीजिए उस पे notes बनाईए आप ऐसा जान रहे हो कि मुझे नहीं पता चलता है कि कौन class attend कर रहा है कौन नहीं attend कर मुझे सारी चीजें पता है कि किसने class attend किया किसने नहीं attend किया क्योंकि मुझे watch timing से पता चलता रहते कि कि लोगों ने मेरी class को attend किया तो जो भी student class attend कर रहा है वो regular class attend करें और पूरे वीडियो को सुरू से लेकर के last तक देखे ताकि आपको जो भी topic है वो अच्छी तरह से समझ में आ जाए तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो like, comment, share करना न भूले